हिजबुला चीफ हसन नसरल्ला की हत्या से मिडिल इस्ट में भूचा आला गया है। से हलचल तेज हो गई है तो वहीं लड़ाकों का प्रतिशोध जारी है। साथी वीडियो में हिजबुला के पूर्वचीफ हसन नसरल्ला की तस्बीर भी दिख रही है। इसकी बीते दिनों इस्राइले एर स्ट्राइक में मौत हुई है। मानजर रह की राकी प्रतिरोद ने नसरल्ला की हत्या के जवाब में इस्राइल पर ड्रोन अटेक किया है। दरसल लिबनान का हिजबुला समू बाकी सभी गूटों में सबसे ताकतवर और हत्यारों से लैस संगठन है। जो इरान का बेहत खास और इस्राइल का कटर दुश्मन है। युद का विस्तार करना जारी रखे हुए है। हालिया ओपरेशन फिलिस्तीन और लिबनान में हमारे लोगों के समर्थन में और बच्चों, महिलाओं और बुजर्गों समेत नागरिकों के खिलाप इस्राइल के नरसंगारों के जबाब में है। इस्राइली मीडिया ने इलाथ और आसपास की कई बस्तियों में अलर्ट सारन बजने की चेतावनी दी। बताया की ये अलाम इराग से लाँच किये गए एक UAV के शहर के बंदरगा में दुरगटना ग्रस्त होने के कुछ दिनों बाद आया है जिसमें दो लोग घायल हुए थे। हाला की आईडियप ने कहा की इसराइली नौसेना की मिसाइल बोट ने लाल सागर के इलाके में इसराइली एर स्पेस के बाहर एक ड्रोन को रोक लिया था। समू ने बताया कि उसने 28 सितंबर को भी ड्रोन से कबजे वाले याफा में एक महतवपूर लक्ष पर हमला किया। समू के सैन मीडिया ने एक वीडियो भी जारी किया जिसमें साब तोर से देखा जा सकता है कि यह उपरेशन हिजबुल्ला के कमांडर इबराहीम अकील को समर्पित था। जो पिछले हपते लिबनान की रजधानी बेरूत को निशाना बनाकर किये गए इसराइली हमले में मारा गया था। बदा दे कि इलार जॉर्डन के पास लाल सागर पर एक दक्षनी इसराइली बंदरगा और रिजॉर्ट शहर है। इसके समुन्द टट अपने शान्थ पानी के लिए जाने जाते हैं जहां पर इराग के लड़ाके लगातार हमला कर इसराइल के सबसे दक्षनी शहर को अर्शान्थ करने में जूटे हैं।